राहुल गांधी लगातार आलोचनाओं का शिकार होते जा रहे हैं अब राहुल गांधी कॉंग्रिसियों के ही आलोचना का शिकार हो गए हैं राजिस्थान की कॉंग्रिस सरकार में मंत्री विश्वेंद्र सिंग के बेटे अनिरुद्र सिंग ने राहुल गांधी को इटालियन बताते हुए उनकी आलोचना की है राहुल गांधी के विदेशी धर्ती से भारत का अपमान करने का आरोप लगाते हुए अनिरुद सिंग ने एक के बाद एक ट्वीट कर राहुल गांधी को निशाने पर लिया अनिरुदर सिंग ने कहा है कि राहूल गांधी शायद इतली को ही अपनी मात्रभूमी मानते हैं पिछले दिनों कॉंग्रेस पाटी के ओफीशिल हैंडल से राहूल गांधी की एक तस्वीर शेयर की गई थी इस तस्वीर पर कटाक्ष करते हुए अनुरुदर ने लिखा हां राहूल मानते हैं कि वे एक इटालियन है लंडन में राहूल गांधी ने कहा था कि बीजेपी हमेशा सत्ता में नहीं रहने वाली इस पर प्रतिक्रिया देते हुए अनुरुद्ध ने लिखा कि क्या ये सब बकवास भारत में नहीं किया जा सकता था ये राहुल गांधी अनुवानिशिक रूप से यूरोपेन मिठी को पसंद करते हैं राजिस्थान की कॉंग्रस सरकार में मंत्री विश्वेंद्र सिंग के बेटे अनुरुद्र सिंग के बारे में कहा जाता है कि अनुरुद्र सचिन पाइलट खेमे के हैं और वो सचिन पाइलट के करीबी है अनुरुद्र सिंग ने अपने ट्वीटर पर सचिन पाइलट के फो